भाइयों, आज ये वीडियो सभी पुरुषों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज इस video में मैं आपको आपकी 3 गलतियों के बारे में बताने वाला हूँ, जो अगर आप करते हो तो दुनिया की कोई भी स्त्री आपकी ओर नहीं देखेगी और आपसे नहीं पटेगी। I mean आपसे इम्प्रेस नहीं होगी तो आकर्षित तो क्या ही होगी। तो अगर video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर दें। और आपके आगे एक चीज़ पहले ही क्लियर कर दूं, इसमें कुछ चाणक्य की बातें हैं और कुछ यूनिवर्सल ट्रूथ है जिसको आपको सही से सुनना होगा। अगर सही से सुनोगे तो भाई कुछ सीख कर ही जाओगे। तो चलिए चलते हैं आपकी पहली गलती की तरफ, जो है you give too much attention to the her. भाई कई बार हमें स्त्री को अपनी ओर आकर्षित करने का, गर्लफ्रेंड बनाने का और लड़की पटाने का इतना बड़ा भूत सवार हो जाता है, फिर उसके बाद जिस लड़की को आप पटाना चाहते हो उसे बहुत ज़्यादा अटेंशन दे देते हो, मतलब बहुत ज़्यादा भाव दे देते हो और अपनी तरफ से इतना ज़्यादा रिस्पॉन्स दे देते हो कि सामने से कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं आता, और अगर थोड़ा बहुत आता भी था तो वो भी बंद हो जाता। और आपने कई बार देखा होगा जब आप किसी जानने वाली या अनजान स्त्री की तरफ बार बार देखते हो तो वो आपसे कुछ अनकंफर्टेबल सा फील करने लग जाती है, या फिर वो आपकी साइड बार बार देखने लग जाती है। अगर वो आपकी साइड बार बार देखती है तब भी आपको ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं देना होता। अब मैं क्या बोल रहा हूँ, ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं देना होता, मतलब थोड़ा दे सकते हो। इससे वह स्त्री आपकी ओर आकर्षित होने लग जाती है और आपको और ज़्यादा भाव देने लग जाती है, अगर वो उस वक्त आप में रुचि रखती होगी। तो अगर आप इससे पहले ये गलती करते हो या करते थे, यानी कि किसी भी स्त्री को हद से ज़्यादा भाव देने लग जाते थे या किसी भी लड़की को उसकी औकात से बाहर जाकर पटाने लग जाते थे, तो भाई सच में आप गलती करते थे। इससे लड़की सेट नहीं होती और अगर थोड़ी बहुत होती है तो वो भी कट जाती है। तो भाई अब ये गलती मत करना। तो अब चलते हैं आपकी दूसरी गलती की तरफ, जो है आपका प्रस्ताव रख देना। भाइयों 65 टू 70% लड़के ये गलतियां कर जाते हैं। जिस लड़की को वह पसंद करते हैं, मतलब जिस लड़की को वह पटाना चाहते हैं, उसके आगे वह अपना प्रपोजल रख देते हैं, बिना उससे इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन करे हुए, बिना उसको कंफर्टेबल करे हुए और बिना उसका ट्रस्ट जीते हुए। भाई अगर आपको किसी लड़की को पटाना है तो उससे इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन करनी पड़ती है, उसको कंफर्टेबल करना पड़ता है और उसका ट्रस्ट जीतना पड़ता है और उसको दिखाना होता है कि आप उसकी केयर करते हो। ये सब बातें हम पहले वीडियोस में भी कर चुके हैं, लेकिन लेकिन ये सब चीजें उसी लड़की के साथ की जाती है जो आपको लगता है कि लड़की आपको चीट नहीं करेगी और आपके साथ लॉयल रहेगी और ऑनेस्ट रहेगी। क्योंकि कुछ लड़कियां होती हैं जो अपने काम तक ही सीमित रहती हैं, मतलब जब तक उनको काम होता है तो वो आपको घंटों तक याद करती हैं, लेकिन जैसे ही उनका काम निकलता है तो वो आपको घंटा भी याद नहीं करती। और कुछ लड़कियां ऐसी भी होती हैं जिनके आगे अगर आप अपना प्रस्ताव रखते हो, मतलब उन्हें प्रपोज मारते हो, तो वो आपको फ्रेंड जोन मार देती हैं। तो भाई प्रपोज मत करो, लड़कियों को पसंद नहीं होता कि उनसे कोई हाँ या ना का जवाब मांगे। एग्जाम्पल, लड़की किसी पार्टी में जाती है तो किसी एक लड़के की तरफ नहीं देखती। सपोज करो लड़की आपकी तरफ देख रही है तो वो आपको तब तक ही देख रही है जब तक आपसे अच्छा लड़का नहीं आता। जैसे ही आपसे अच्छा लड़का आएगा वो उसकी तरफ देखने लग जाएगी और जाते जाते वो उसका नंबर लेकर जाएगी, लेकिन उसे घंटा भी कॉल नहीं करेगी। ये अक्सर होता है। तो मुद्दा ये है, अगर आपको किसी लड़की के आगे प्रस्ताव रखना ही है तो भाई Unknown ladki के आगे रखो जिसे आप नहीं जानते, और उससे उसका नंबर मांगो। हाँ होगा या ना होगा, एक दिन में बंदी पट जाएगी या कट जाएगी, रिजल्ट आपको हैंड टू हैंड मिलेगा। तो मैंने आपको थोड़ी बहुत हिंट भी दे दी है कि Unknown ladki ko kais patana hai. तो अब चलते हैं आपकी तीसरी गलती की तरफ, जो है सुंदर स्त्री की ओर आकर्षित हो जाना। भाइयों आचार्य चाणक्य बोलते हैं स्त्रियों को समझ पाना बड़े बड़े विद्वानों के बस की बात नहीं है, तो हम तो क्या ही समझेंगे। और आचार्य चाणक्य इस बात पर बहुत जोर डालते हैं और कहते हैं कभी भी सुंदर स्त्री की ओर आकर्षित नहीं होना चाहिए और उससे प्रसन्न नहीं होना चाहिए। आप कभी भी सुंदर स्त्री से व्यवहार नहीं करना चाहिए, क्योंकि जिस स्त्री को देखकर आप प्रसन्न हो रहे हो और उसकी सुंदरता को देखकर उसकी ओर आकर्षित हो रहे हो तो वो अपनी सुंदरता से आपको ही नहीं किसी भी व्यक्ति को आकर्षित कर सकती है। इसलिए चाणक्य इस बात को भी बोलते हैं, अगर किसी पुरुष का विवाह किसी गरीब घर की स्त्री के साथ हो रहा हो और वह सुंदर नहीं है और दूसरी तरफ एक स्त्री है जो सुंदर है और वह सुंदर स्त्री उस पुरुष से विवाह करना चाहती है, तो उस पुरुष का लाभ इसी में ही है कि वह पुरुष उस गरीब घर की स्त्री के साथ विवाह कर ले। तो भाइयों, अगर आप भी सुंदर स्त्रियों की तरफ जल्दी से आकर्षित हो जाते हो तो आचार्य चाणक्य बोलते हैं सुंदर स्त्रियां किसी छल से कम नहीं होती। तो अगर आप भी वुमेन्स के मैटर्स में अपने करियर में ये 3 गलतियां कर चुके हो तो मैं आशा करता हूं इन 3 मिस्टेक से आप समझोगे कि आपको अपने जीवन में कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए। अगर समझे हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर अपने दोस्तों को भी समझाना चाहते हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना और इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना। और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो आते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।